हेलो फ्रेंड्स, आज Sandhya के Kitchen में आपका स्वागत है। दोस्तों, जिन लोगों ने अभी तक हमारे वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ प्लीज़ हमारे वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए, ढेर सारी लाइक कीजिए। आज मैं gajar Muli मटर की अचार बनाने जा रही हूँ। तो जैसे 2 केजी हमारा गोभी है, मटर है, तो जैसे देख रहे हैं 1 केजी हमारा गाजर है और 2 किलो हमारा जैसे देख रहे हैं मूली है, 100 ग्राम अदरक हमारा है, आधे केजी मटर है। तो जैसे देख रहे हैं हमारा मटर गदाए हुए जैसे है, हरा मटर आपको नहीं ज़्यादा लेना है। 100 ग्राम हमारा देखिए मिर्चा है। तो देखिए हमारा आधा पाव यहाँ पे लहसुन भी है। और यहाँ पे हमने देख रहे हैं जैसे कि 8 नींबू लिए हैं हमने। तो नींबू जैसे अपने खट्टे के अनुसार से आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए जैसे अब इसको हम धो लिए हैं, साफ से धो के रखे हैं यहाँ पे। अब इसको हम काट ले रहे हैं। तो जैसे देखते हैं गांव पे पहसुल बोला जाता है, हसुआ बोला जाता है। तो इससे जैसे हम ज़्यादा पतला पीस नहीं काटेंगे, मोटे में काट रहे हैं इसको हम। तो इसको हम इसी तरह से काट लेंगे। तो इसको जैसे आप चाकू से भी काट सकते हैं। तो गांव पे जैसे आसानी में पहसुल इसको बोला जाता है, तो इसी से काटा जाता है। इससे आसानी हम लोग को पड़ता है काटने में। तो अब जैसे देख रहे हैं इसी तरह से हम सारे अपने मूली को काट ले रहे हैं। तो मूली को जैसे अचार हम बनाएंगे तो इसको जल्दीबाजी में अचार आपको बनाना हो तो इस तरह से अचार देखिए जैसे हम बना रहे हैं, इस तरह से अचार आप बना सकते हैं। तो इसको जैसे देखते हैं कोई भी रिश्तेदार को भी दे सकते हैं आप तुरंत बनाकर इसको। तो हमारा मूली कट गया है। तो अब देख रहे हैं इसका छिलके हम उतार दे रहे हैं गाजर का। हल्के हल्के आपको इसका छिलका उतार देना है गाजर का। जैसे इसी तरह से हम सारे गाजर को छिलके को उतार लेंगे अपने। तो जैसे देखते हैं रोआ टाइप में रहता है गाजर में, इसीलिए हम इसको ऊपर से छिलके को उतार दे रहे हैं। तो अब छिलके को जैसे देख रहे हैं इसी तरह से हम सारे गाजर को अपने साफ कर लेंगे। तो अब गाजर को जैसे देख रहे हैं इसी तरह से हम साफ कर रहे हैं। तो गाजर से इसे बनाने से रोआ निकल जाता है इसका। अब देखिए इसी तरह से हम सारे गाजर को अपने छील लेंगे। ये देखिए छोटी बच्ची यहाँ पे बैठी है। जब भी हम कोई वीडियो बनाते हैं तो ये बच्ची यहाँ पे ज़रूर आ जाती है, यहाँ पे कहानी सुना रही है। तो यहाँ पे देखिए मछली जल की रानी की कहानी सुना रही है बैठ के। अब यहाँ पे हमारा गाजर छिला गया है, तो हम अपना गाजर को अब हटाएं यहाँ पे। तो इसी तरह से जैसे देखिए हम चाकू से बता रहे हैं आपको, चाकू से भी इस तरह से आप काट ले सकते हैं इसको। तो हम इसको बड़ा साइज में काटेंगे थोड़ा। तो देखिए इसी तरह से गाजर हमारा जैसे कड़ा टाइप में थोड़ा है, छटक जा रहा है काटने पे। तो ज़्यादा कड़ा गाजर को आपको नहीं बनाना है।
जैसे जितने नरम गाजर आपका रहेगा उतने अच्छे से आपका ये हो जाएगा अचार। तो हमारे जैसे खेत का मूली है, ताज़ा मूली हमारा है, उसी का हम बना रहे हैं। इसके पहले भी देखिए गोभी का अचार हम बनाए थे, तो उसी तरह से इसको भी बनाएंगे हम। तो सारे गाजर को हमने इसी तरह से अपने काट ले रहे हैं।
मच्छू।
तो देखिए जैसे बच्चे हमको परेशान कर दे रही है यहाँ पे, ये भी मटर छील रही है बैठ के। अब यहाँ पे हम गाजर को अपने जैसे देख रहे हैं काट ले रहे हैं। गाजर हमारा कट गया है अब। तो अब इसको जैसे देख रहे हैं हम मटर को छिलके के भी उतार ले रहे हैं इसी तरह से। मटर के छिलके जैसे डालने पे इसमें मटर हरी हरी रहता है, तो मटर भी इसके साथ साथ में गल जाता है। आप इस तरह से अचार बनाएंगे तो काफ़ी दिन तक भी आपका टिकेगा अचार। तो हम देखिए इसी तरह से मटर के छिलके को उतार ले रहे हैं। सारे मटर को छिलके किसी तरह से उतारेंगे। आप जैसे देखते हैं तो मूली काटे हैं जैसे हम गाजर को, इस तरह से मिर्ची को भी दो दो टुकड़े करके आप डाल सकते हैं इसमें। जो तीखे खाते होंगे तो मिर्ची को भी इस तरह से डाल लेंगे। तो अब जैसे देख रहे हैं कि यहाँ पे हमने 100 ग्राम मिर्ची जो लिए हैं, अब यहाँ पे सब हम उबालने के लिए रखने जा रहे हैं। नमक को पहले बिछा देंगे कढ़ाई में हम नमक बिछाकर। तो नमक आप जैसे ज़्यादा भी बिछा सकते हैं। अचार बनाते समय नमक को आपको हल्का में थोड़ा डालना चाहिए, क्योंकि पहले से भी हम नमक डाल रखे हैं। अब इसी तरह से हम बिछा देंगे, क्योंकि गाजर थोड़ा कड़ा होता है। तो पहले हम गाजर को बिछा लिए हैं। अब इसके ऊपर से हम मूली को बिछाएंगे। तो जैसे मूली हमारा देख रहे हैं, इसी में हम अच्छे से इसको भी बैठा दे रहे हैं। जैसे गाजर हमारा बाप लेगा तो मूली भी साथ साथ में ले लेगा। मटर सबसे पाछे हम डालें, क्योंकि मटर एकदम हल्का रहता है, गल जाता है, इसलिए मटर के ऊपर से दिए हैं। मटर हल्का बाप में हो जाएगा। अब इसको अच्छे से हम ढक दिए हैं। अब इसको स्लो गैस पे 5 मिनट के लिए हम पका दिए हैं। आपको स्लो गैस रखना है। तो अब देख रहे हैं जैसे कि हमारा गला नहीं है। अब इसको हम बारी हुए करके निकाल लेंगे। मटर भी हमारी देखिए अभी बाप बस हल्का लिया है, मटर भी हमारा अच्छा कलर आया है। तो अब इसको हम अच्छे से निकाल लेंगे थाली में, इसी तरह से हम निकाल लेंगे इसको। तो जैसे देखिए अब हम निकाल लिए हैं इसको। तो हम छनौटे एक लिए हैं जिसे पकौड़ी छाने जाता है। इसी छनौटे से हम छान छान कर निकालेंगे, जाकि हमारा पानी छोड़ा होगा तो पानी नीचे रह जाएगा। तो इसको जैसे देखिए हम निकाल दिए हैं। अब थाली में बाप निकल जाएगा हमारा। तो अच्छे से देखिए इसका बाप निकल गया है। अब इसको हम धूप में ले जा रहे हैं। इसको धूप में आधे घंटा दिखाएंगे, इसका पानी मर जल जाएगा। तो जैसे धूप में दिखाने से पानी जो रहता है सूखा हो जाता है एकदम, तो सूखा टाइप में हो जाएगा। तो हम इसको तब तक यहाँ पे लहसुन, आपको नवरात्र में खाना हो तो लहसुन मत डालिए आप। जैसे देखते हैं कितने लोग नवरात्र में लहसुन प्याज नहीं खाते हैं, तो इसके लिए आपको बनाना हो तो लहसुन आप मत डालिए इसमें। इस तरह से अचार बनाने में बहुत टेस्टी होता है।
और बहुत जल्दी में बन भी जाता है। देखते हैं जैसे मार्केट में इस तरह से अचार मिलता है, तो इसी तरह से अचार आज हम बनाने जा रहे हैं। यहाँ पे लहसुन के छिलके उतार ले रहे हैं हम। तो लहसुन को छिलके के उतार के अब देखिए अदरक को भी काट ले रहे हैं इसी में। इसको जैसे आप मिक्सर में भी दरबा मोटा में पीस सकते हैं, आप खलबट्टे में भी इसको खून सकते हैं। तो हम इसको देखिए अब मिर्ची को भी इसी में मिर्ची के डंठी निकाल कर इसमें हम काट ले रहे हैं। तो मिर्ची को जैसे देख रहे हैं इसी तरह से हम खलबट्टे में अब इसको खून लेंगे। अब देखिए जैसे कि हमारा सब मिर्ची को इसी तरह से हम तोड़ लेंगे अपना मिर्ची को। अब हमारा देखिए सारे मिर्ची को इसी तरह से तोड़ के आपको जितना तीखा खाना होगा उतने अनुसार से आप डालिएगा। जैसे कोई तीखा कम खाता है, कोई ज़्यादा खाते हैं, तो तीखा भी अपने स्वाद अनुसार से आप डालिएगा। आप इसको इसी तरह से जैसे बनता है तो कच्चे भी आप बना सकते हैं, कच्चे ज़्यादा दिन में खाने लायक होता है। ये आपको बनाएंगे इस तरह से अचार तो तुरंत खाने लायक हो जाएगा आपको। तो अब देखिए यहाँ पे हमारा ये आधे घंटा धूप में दिखा दिए हैं इसको। तो मंगरेल को हाथ से हम मिच कर डाल दे रहे हैं, क्योंकि मंगरेल को हम धो के पहले से रखे थे सुखवा कर। ये ज्वाइन हमारा है तो ज्वाइन को भी हाथ से मल दे रहे हैं, इसको भी इसी में डाल दे रहे हैं। तो इसको कोई बड़ा थाली में आपको मिलाना चाहिए अचार, जब भी मिलाना चाहिए। तो ये जीरा पाउडर हमारा था, इसको भी मिला दिए हैं। तो जैसे यहाँ पे देख रहे हैं धनिया पाउडर है, तो धनिया पाउडर भी हमने 3 चम्मच लिए थे। हम हल्के मसाले वाला अचार बना रहे हैं। यहाँ पे देखिए 3 चम्मच हमने लिए थे, उसको भी डाल दिए। अब यहाँ पे देखिए जैसे कि हमारा हल्दी पाउडर है, हल्दी पाउडर हमने 2 चम्मच हल्का लिए थे, 2 चम्मच हल्दी पाउडर भी हमने डाल दिए हैं इसमें। तो अब लाल मिर्चा पाउडर 1 चम्मच हमारा है, उसको भी डाल दे रहे हैं। यहाँ पे देख रहे हैं नमक अपने स्वाद अनुसार से आप मिलाइए, तो नमक भी यहाँ पे हमने मिला लिए हैं। ये जैसे कलर है अचार में, कलर अचार में डालने से कलर इसका चेंज हो जाता है। तो ये जैसे हमारा अचार है मार्केट में मिलता है कलर, तो इसको हम ले लिए हैं, तो इसको भी थोड़ी सी डाल ले रहे हैं हाफ चम्मच। तो इसको आप जैसे थोड़ी सी डालिएगा तो बहुत चटक ज़्यादा हो जाता है। आप इसको ध्यान दें जब डालते समय, जितना आपको अचार बनाते हैं उतने अनुसार से डालना चाहिए। यहाँ पे सरसों का तेल भी हमने डाल दे रहे हैं आधे केजी। जैसे हम एक बार में डालेंगे तो हमारा डालना नहीं पड़ेगा। अब यहाँ पे नींबू जैसे दिख रहे हैं, तो नींबू के मके जैसे हम नींबू सारे फाड़ लिए हैं, तो नींबू मके बीज निकाल दिए हैं, तो इसको हम गार ले रहे हैं इसी तरह से। आप नहीं नींबू डालना चाहते तो आम का अमचूर हो तभी भी आप डाल सकते हैं। आम को अमचूर से भी बहुत अच्छे लगता है खटाई बनना इन पे। तो जैसे हम यहाँ पे नींबू डाल रहे हैं, तो आप आम का अमचूर आपके घर पे हो तो डाल लीजिए, नहीं तो नींबू मार्केट से मंगाकर आप डालिए अचार बनाते हुए। नींबू जैसे रहता है जल्दी से अचार को गला देता है। तो इसी तरह से हम सारे अब मिक्स कर ले रहे हैं, नींबू गार लिए हैं।
अब यहाँ पे देखिए हम अच्छे से मिक्स कर ले रहे हैं। मिक्स कर कर इसे हम थाली में जैसे देखते हैं, हम धूप में इसी में दिखाएंगे। एक दिन धूप में दिखा के उसके बाद जार में हम इसको रख देंगे। अब देखिए यहाँ पे अदरक और लहसुन के पेस्ट जो है मिर्चा का हरा, इसको भी इसी में मिला दे रहे हैं। इसको ज़्यादा महीन आपको नहीं पीसना है, मोटा टाइप में थोड़ा रहेगा ये। तो देखिए इसी तरह से इसको हम मिला ले रहे हैं। हमारा अचार का कलर देखिए कितनी अच्छे से आ गया है। अब इसको मिलाकर हम इसी तरह से धूप में इसको दिखाएंगे। धूप में दिखाएंगे तो हम धूप में दिखाकर तब इसके बाद जार में रखेंगे, क्योंकि हल्का सा हमारा धूप ये लग जाएगा। आपको ज़्यादा सुखवाना नहीं है इसको। अब देखिए जैसे कि हमारा ये बन के तैयार हो गया अचार। तब इसको हम ज़्यादा सुखवाएंगे नहीं, इसको धूप में इस तरह से दिखाएंगे चलाकर। उसके बाद जार में हम इसको पैक कर देंगे। आपको कहीं भी भेजना हो तो इसी तरह से अचार बना के दिखाइए। तो प्लीज़ जिन लोगों ने अभी तक हमारे वीडियो को नहीं सब्सक्राइब हो गए हैं, प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, ढेर सारे लाइक कीजिए। नमस्कार, दूसरे वीडियो के साथ।